सो हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Ronit HSSC में इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर से जुड़ी हुई एक और नई अपडेट के साथ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं igu मीरपुर के जो भी आपके result आए हैं, या तो उसमें आपके reappear आ गई या फिर आपके नंबर कम आए हैं किसी भी सब्जेक्ट में और वो नंबर आपको इंक्रीज करने हैं, तो आपको revaluation और रीचेकिंग दो आपको ऑप्शन सुने होंगे। या तो आप revaluation का form अप्लाई करके अपने नंबर इंक्रीज कर सकते हैं या फिर रीचेकिंग का form अप्लाई करके आप अपने नंबर जो है इंक्रीज कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट दो या चार नंबर से अपने फेल हो जाते हैं और वो revaluation और रीचेकिंग का form भर के अपने नंबर इंक्रीज करके अच्छे से पास हो जाते हैं। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले revaluation रीचेकिंग दोनों में डिफरेंस क्या है, लास्ट डेट क्या होती है form अप्लाई करने की, फीस कितनी लगने वाली है, उस सब की बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारी वीडियो को बिना वक्त जाया किए हुए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं revaluation की और साथ ही रीचेकिंग की क्या होती है दोनों। रीचेकिंग में आपके ओनली नंबर नंबर काउंट किए जाते हैं। आपने जो भी आंसर शीट लिखी है, आपने जो पेपर दिया है उसकी जो आंसर लिखे थे उसके ओनली नंबर नंबर आपके काउंट होंगे कि कहीं पर कोई नंबर छूट तो ना गया है। टीचर ने आपकी कॉपी चेक की, उसके बाद आपको नंबर दिए, किसी क्वेश्चन में चार, किसी में पाँच, किसी में दस, तो ये नंबर नंबर दोबारा से जो है जोड़े जाएंगे कि कोई नंबर छूट तो नहीं गया है। ये आपकी रीचेकिंग होती है सिंपली, इसमें आपको ज़्यादा माइंड नहीं लगाना पता पड़ता टीचर्स वगैरह को। और इसकी फीस आपकी चार सौ रुपये होती है। लास्ट डेट आपकी कब होती है, जिस दिन आपका result आया उस दिन से लेकर आप पंद्रह दिन तक कभी भी अपना रीचेकिंग का form जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं revaluation की form की। तो revaluation का form भी आप अपना result जिस दिन आया, मान लीजिए आपका result एक तारीख को आया है तो आप सोलह तारीख तक आप अपना revaluation का form वो है अप्लाई कर सकते हैं। फीस चार सौ रुपये होने वाली है। अब revaluation का जो आपकी कॉपी कैसे चेक होती है, आपकी जो कॉपी पहले चेक हो चुकी है उसमें फर्स्ट जो आपका पेज होता है जिसमें आपकी डिटेल वगैरह होती है, आपके रोल नंबर वगैरह होते हैं, उस पेज को उस कॉपी से हटा दिया जाता है और नई फोटोकॉपी लगाई जाती है उस पर जिस पे आपके रोल नंबर वगैरह दोबारा से लिखे जाते हैं। और जो नंबर आपके जो कॉपी चेक हुई उसमें जो नंबर दिए गए हैं आपके पाँच, चार, नौ, ग्यारह जो भी आपके नंबर हैं, इनको वाइट टेप से ढक दिया जाता है ताकि ये दिखे ना कि पहले कितने नंबर दिए हुए हैं। और फिर अलग टीचर को वो कॉपी चेक करने के लिए दे दी जाती है, वो उसको कॉपी चेक करता है और उसको दोबारा से उसके नंबर देता है। पाँच, बारह, पंद्रह जो भी उसके नंबर उसको देने होते हैं वो दोबारा से फिर से चेक करके वो नंबर उसमें दे दिए जाते हैं। और जो नंबर उसके जुड़ते हैं बाद में, यानी पहले आपके जुड़ रहे थे, आपके मान लीजिए बीस नंबर जुड़ रहे थे, अब वो आपके नंबर जुड़ गए फोर्टी फाइव, यानी जितने भी आपके नंबर ऐड हुए, यानी पहले नंबर थे आपके दस और उसमें पंद्रह परसेंट तक का इजाफा हो जाता है, तो वो कॉपी है दोबारा से आपकी चेक करने के लिए दूसरे टीचर के पास भेज दी जाती है। अगर आपके पंद्रह परसेंट नंबर इंक्रीज हो जाते हैं वो उसको दोबारा से चेक करता है और उसमें भी अगर आपके पंद्रह से सत्रह परसेंट या फिर दस परसेंट जो भी नंबर बढ़ते हैं उन दोनों के नंबर को जोड़ के यानी आपकी कॉपी चेक हुई, उसमें पहले आपके आए चालीस, दूसरे टीचर ने चेक किया उसके आए पैंतीस। अब इन दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दिया जाता है और जो नंबर आपके आते हैं वो आपके दे दिए जाते हैं। या फिर एक टीचर आपका आपकी जैसे आपकी चेक की एक टीचर ने और आपके पंद्रह परसेंट नहीं बढ़े, मान लीजिए आपके पैंतीस ही बढ़े, पहले आपके तीस थे अब आपके पैंतीस हो गए, तो आपके जो है पैंतीस नंबर वो आपके दे दिए जाते हैं, जितने नंबर आपके इंक्रीज होंगे। मान लीजिए आपके दस नंबर इंक्रीज हुए, टीचर ने कॉपी चेक की और उसके दस नंबर आपके इंक्रीज हुए, पहले आपके पच्चीस थे अब आपके पैंतीस हो गए, तो इस दस को दो से डिवाइड करके आपके जो नंबर बनते हैं पांच, वो आपको दे दिए जाते हैं। अब ये हो गई आपके रिवॉल्वेशन की बात। तो आपको रीचेकिंग का भरना है या फिर रिवॉल्वेशन का भरना है, ये आप पे डिपेंड है। मैं आपको बता देता हूं कि रिवॉल्वेशन रीचेकिंग क्या होता है, आपको बता दिया। अगर आप भी को अब भी समझ में नहीं आया तो आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं। अब बात करते हैं रीचेकिंग या रिवॉल्वेशन का form कैसे अप्लाई करते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली अपने फोन के किसी भी ब्राउजर में आ जाना है। मैं सिंपली क्रोम ब्राउजर में आ गया हूँ। यहाँ पे आके आपको यहाँ पर सर्च कर लेंगे, सर्च तो आप कर लेंगे, सिंपल सा फंडा है। आपको सर्च क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। I G one dot you can apply dot com आपको इसमें फिल कर देना है। जैसे आप I U dot you can apply dot com अब इसमें जो है फिल करेंगे, मेरा नेटवर्क नहीं आ रहा है अभी, तो मैंने इसमें ये फिल कर दिया। फिल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च करेंगे इसको, आपके पास रिडायरेक्ट होकर एक न्यू वेब पेज ओपन हो जाएगा। आप इस प्रकार से देख सकते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत से स्टूडेंट्स यहाँ पे आकर जो है लॉगिन नहीं होगा, वो जैसे यहाँ पर लॉगिन करेंगे उनका लॉगिन नहीं होगा, तो उनको क्या है लॉगिन करने के लिए पहले result पे क्लिक करना होगा, जिसका नहीं होगा उसको अब यहाँ पे आके उनको एडिट करना होगा एड्रेस को, और एड्रेस एडिट करके उनको फिर से यहाँ तक रख लेना है। और इसको अगर आपके में हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको स्टूडेंट लॉगिन आपने सिंपली डाला लॉगिन हो गया तो ठीक है, अगर नहीं होता इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो नहीं होता, तो आपको ये तरीका अपनाना पड़ेगा, वरना मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा डायरेक्ट, आपको स्टूडेंट लॉगिन की पर उसके बाद क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, पहले मैं डेस्कटॉप साइट कर लेता हूँ। डेस्कटॉप साइट में आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा, और आपको अगर भरना है तो आप डेस्कटॉप साइट पर ही फिल करेंगे form को, ताकि आपको ज़्यादा सुविधा हो form भरने में, आपको कोई मिस्टेक भी ना हो और आपका form अच्छे से आपको कंप्लीट दिखे, आपको एक डेस्कटॉप की तरह जो आपको कंप्यूटर में दिखता है उसकी तरह। तो ये डेस्कटॉप साइट होने में टाइम ले रहा है, तो मैं इसको एक बार फिर से रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो मैंने रिफ्रेश इसको कर लिया है, तो ये मेरा रिफ्रेश हो गया है। अब डेस्कटॉप साइट पे हम एक बार चेक कर लेता हूँ या नहीं, तो डेस्कटॉप साइट पे है। इसके बाद स्टूडेंट लॉगिन पे सिंपली हम क्लिक करेंगे। अब इसमें यूजर नेम और पासवर्ड डालना होता है, बहुत से स्टूडेंट का कंफ्यूजन होता है क्या डालें यूजर नेम पासवर्ड में। तो यूजर नेम और पासवर्ड में सिंपली आपको अपनी यूनिवर्सिटी रोल नंबर डाल देने हैं, जिनको आप यूनिवर्सिटी रोल नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर भी बोलते हैं बहुत से स्टूडेंट, वो आपको इसमें डाल देने हैं। जो आपके result के ऊपर रोल नंबर है आपके, वो इसमें आपको जो है फिल कर देने हैं। तो सिंपली मैं इसमें फिल कर देता हूं, मैंने कॉपी किया हुआ है, दोनों में सेम पेस्ट कर देता हूं क्योंकि यूजर नेम पासवर्ड सेम होता है। और जिस स्टूडेंट्स का लॉगिन नहीं होता सेम करने से, वो अपने कॉलेज ऑफिस में जाके अपना यूजर नेम पासवर्ड दोबारा से ले सकते हैं, शायद उनका पासवर्ड चेंज कर दिया गया हो या फिर हो गया हो उनकी मिस्टेक से। अब दोनों में सेम डाल दिया मैंने। अब सिंपली साइन इन कर लेता हूं मैं यहाँ से। जैसे मैंने यहाँ से साइन इन किया होम पेज मेरा ओपन हो गया है, जो इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर का है, प्रोफाइल आपकी है igu मीरपुर की, वो आपकी यहाँ पर ओपन हो गई है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत से जो है ऑप्शन अवेलेबल होने वाले हैं, आप यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं कौन कौन से ऑप्शन मेरे पास अवेलेबल हुए हैं। यही ऑप्शन आपके पास अवेलेबल होने वाले है। फर्स्ट आपका है रिवाल का form का, अगर आपको रिवाल का form है आप सिंपली यहाँ से जो फर्स्ट ऑप्शन है रिवाल का form आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं सिंपली रिवाल के form पर एक बार क्लिक कर देता हूं। तो रिवाल का form मैंने भरने के लिए यहाँ पर हो गया है। फीस आपकी होने वाली है चार सौ रुपये एक जो आपकी आंसर शीट होनी है, यानी एक सब्जेक्ट एक पेपर जो आपने दिया था उसकी चार सौ। अब बहुत से बीएससी के स्टूडेंट भी मिलेंगे जिनको होने जो अपना फिजिक्स के दो एग्जाम दिए तो उनकी आठ सौ रुपये हो गई, केमिस्ट्री के तीन एग्जाम दिए तो बारह सौ रुपये हो गई। इस प्रकार से आपकी फीस कटने वाले। हिंदी का एक पेपर होता है तो चार सौ रुपये हो गई। अब आपको सिंपली यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है कोर्स, बैचलर ऑफ आर्ट्स या फिर एम ए एम कॉम, कोई भी आपका कोर्स हो सिंपली चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट टाइप, रेगुलर का आपका result आया था या reappear का आपका result आया था वो आपको देखना है। मान लीजिए इसका रेगुलर का result आया तो हम सिंपली रेगुलर यहाँ से चूज कर लेंगे। उसके बाद सेलेक्ट करेंगे सेमेस्टर, किस सेमेस्टर का आया है, पहले का, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का, पांचवें का या फिर छठे का। तो छठे का आया है, मैं सिंपली छठे का सर्च कर लेता हूं। उसके बाद यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे सिंपली सर्च कर लेंगे और ऊपर जैसे ही स्क्रॉल करेंगे आपको डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पर डिटेल आप देख सकते हैं, आपकी डिटेल यहाँ पर ओपन हो गई है। स्क्रॉल करेंगे नीचे आप देख सकते हैं चेक ऑल का ऑप्शन है। अगर आप चेक ऑल पे क्लिक करेंगे आपके सभी form के जो है टिक हो जाएगा और आप form अप्लाई कर देंगे सभी के लिए, अगर आपको करना है सभी सब्जेक्ट के लिए। यहाँ पर आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगी, आप जो यहाँ पर देख रहे हैं मार्क दिए गए हैं साथ में कि इंग्लिश में आपके नंबर आए नौ, उसके बाद हिंदी में इक्कीस, हिस्ट्री में छत्तीस और पॉलिटिकल साइंस में पैंतीस। तो सिंपली इसको इंग्लिश का भरना है, इंग्लिश पे एक बार क्लिक कर देंगे और नीचे सबमिट एंड प्रोसीड के ऑप्शन पे पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आ गया है saved successfully, click to on to payment button proceed. अब नीचे दोबारा से स्क्रॉल करना है हमें। अब यहाँ पर आ गया है आपका रिवॉल्व form अप्लाइड और पेमेंट का ऑप्शन आ गया। सिंपली हम प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से करनी है आपको अपनी पेमेंट। एक बात और बता दूं, बहुत से स्टूडेंट्स की पेमेंट है इसमें अलग जाती है, यानी एक प्रकार से फेल्ड हो जाती है, उनके अकाउंट से कट जाती है, लेकिन यहाँ पर जो है सबमिट नहीं होती। तो वो अपना जो है पेमेंट ध्यान से भरें, उन्होंने जो अपना form है वो नेटवर्क आए मोबाइल में ठीक से तभी अपनी पेमेंट जो है पे करें। अब नीचे बहुत से ऑप्शन दिखा रहे हैं तो हमें इनमें किसी में ध्यान नहीं देना है। आपको नहीं को सिंपल revaluation का form भरना है, revaluation का ऑप्शन यहाँ से आपको मिल जाएगा। उसके बाद सेलेक्ट पेमेंट मोड, पेमेंट मोड हमेशा online होने वाला है revaluation के form का, अगर आपको online फिल करना है। ऑफलाइन भी आप फिल कर सकते हैं, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर में आपको जाना होगा, उसके बाद आप पेमेंट वहां से आपकी हो जाएगी ऑफलाइन अगर आपको करना है तो igu में जाकर होगा। online में सिंपली हम online पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपके पास जो भी ऑप्शन अवेलेबल हो वो आप चूज कर लेंगे, debit card, credit card, net banking. तो डेबिट कार्ड है, हम डेबिट कार्ड सीधे चूज कर लेंगे और जो भी आपका दो परसेंट है वो चार्ज एक्स्ट्रा लगने वाला है, तो चार सौ पे दो परसेंट हो गया आपका आठ पॉइंट सोलह। उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट कर देंगे। प्रोसीड टू पेमेंट करने के बाद आगे की कार्रवाई आपको खुद करनी होगी। खुद कैसे करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आपने कोई भी online पेमेंट अभी तक की है तो वो online, ये online पेमेंट भी आप कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे, पे now and submit application के ऑप्शन पे आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी क्या करना है, कार्ड की डिटेल डालनी है।
आपको यहाँ पर सिंपली मैंने pay now and pro submit application कर दिया है। इसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा रिडायरेक्ट होके आपके पास जो है कार्ड डिटेल वगैरह आ जाएगी। एक मिनट, ये लैग हो रहा है थोड़ा सा। तो यहाँ पर आ गया है देखो कार्ड नंबर, उसके बाद एक्सपायरी डेट, कार्ड नेम और सीवीवी नंबर, ये डाल के सिंपली आपको पे चार सौ आठ रुपये सोलह पैसे कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा और उसके बाद आप पे कर देंगे। तो ये जैसे ही आप पे करेंगे, ओटीपी डालेंगे, यहाँ पर आपका सक्सेस आ जाएगा। जहाँ पर ये ट्रांजेक्शन आपको मैं दिखा देता हूँ, ये ट्रांजेक्शन जो फेल्ड दिखा रहा है, अबोट दिखा रहा है, ये आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली डैशबोर्ड पे आना है। डैशबोर्ड के पे आने के बाद आपको सिंपली थोड़ा सा स्क्रॉल करके लास्ट रिवॉल्व form पे आपको जो है क्लिक कर लेना है, लास्ट रिवॉल्व form प्रीव्यू। उसके बाद यहाँ पर आपका प्रीव्यू नहीं होगा क्योंकि ये साइट है मेंटेनेंस पे है या फिर आप समझ सकते हैं कि ब्लॉक कर दिया है जिन्हें। तो आपको सिंपली बैक करके आपको revaluation के form फर्स्ट ऑप्शन पर ही क्लिक करना है अगर आपको प्रिंट निकालना है तो। और उसके बाद आपको यहाँ से सिंपली वही जो चूज करना है जो आपने पहले किया था, यानी कि आपको सिंपली कोर्स वगैरह चूज करके और आपको दिखा दे देगा कि आपका जो form है ऑलरेडी अप्लाइड हो चुका है। तो ये अपडेट थी आप सभी के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे आने वाले अपडेट्स के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, have a good day, wait for next video.